बहुत समय पहले की बात है एक छोटा सा गाव था उसके कोने में फूलों की बहुत सारी क्यारे आथी उनमें बहुत सारी फूल थे और वहर सिंपल सी बात है कि अगर फूल होंगे तो मदुमक्य आना तो बनता है तो वहां पे मदुमक्यों का जुन बहुत गिरा रहा था एक क्या हुआ एक बर उधर ही गोल रही थी जहां पेस भी फूल के पेड़ थे वो एक मदुमक्य के पास गई और उसे देखा कि वो गुलाब की फूल के उपर बैठी है और फूल का रस चूस रही तो उसे थोड़ी इर्शा होने लगी तो वो उस मदुमक्य के पास पहुची और उससे कейने लगी कि हम दोनों में समानता बहुत सारी हैं हम दोनों के पंक हैं हम दोनों पूल का रस चूसती हैं हम दोनों डंग भी मारती हैं फिर बढ़ी क्या कारण है कि मनुष्य तुमको पालते हैं और मुझे दूर बगाते हैं वैसे मैं तुम से अधिक सुन दर भी मुझे बताओं कि मनुष्य मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं बर का सवाल पूछने का मतलब यही था कि उसके अंदर एहिंकार था कि मुझसे जादा खूप प्सूरत और को जो सुवत नहीं नहीं तो फिर मधमक्ही को लोग क्यूंद क्यूंद कालते हैं क्यूंद मधम het आधर पाते हैं मनुष्य उन प्राणियों का ही आधर करते हैं जो परिपकारी होते हैं जैसे की गाय जो मनुष्य को दूद देती हैं उसी प्रकार से और जो दूसरों को दुख पहुंचाते हैं उनका मनुष्य कभी यादर नहीं करते हैं तुम सुन्दर हो परन्तु मनुष्य को केवल कष्ट देती हैं तुम उन्हें डंक मारती हो जिसके कारण उनको सुजन हो जाती है और उन्हें बहुत दर्द होता है मैं उन्हें मीठा शहेद देती हैं इसी कारण उन्हें मेरा डंक भी दुख नहीं देता जितना उन्हें मेरा शहेद सुख देता है इस वज़े से ही जो मनुष्य है वो मुझे पालते हैं और बर्द तुम्हें लोग दूर भगाते हैं इस कथा से आप लोगों को बस यही समझाना चाहूंगी कि व्यक्ति को प्रेम और आदर शादेरिक सुनदर्ता के कारण नहीं बलकि उसके सद्गुनों के कारण प्राप्त हता है इसलिए किसी से इशा करना छोड़िये और कुछ ऐसा करके दिखाईए